अगर किसी के पास पैसा नहीं है तो चाहे वो सेक्सुअल हरासमेंट हो, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे वो मेंटल हरासमेंट हो, उसके ऊपर आप कंप्लेंट कर सकते हैं। अगर किसी से लोन कलेक्शन करना भी है तो उसको टाइम देना पड़ेगा, और अगर कोई नहीं भर सकता है तो उसको उस पर जबर नहीं किया जा सकता है। Physical torture, physical harassment, mental harassment उन ख़वातीन को नहीं किया जा सकता है। ये बात वहाँ पर हुई है, ये डिस्कशन में आया है। आप लोगों को परेशानी ना हो इसके लिए हम लोगों ने वहाँ पर सत्रह माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, उन सभी को ताकीद की है। एक महीने के अंदर अंदर वो गाइडलाइंस बनाएं कि किस तरीके से ये माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस अपना काम अंजाम दें। पिछले दिनों से हम लोगों की जो ये मुहिम चल रही थी रिकवरी एजेंट्स के ख़िलाफ़, उनके हरासमेंट के ख़िलाफ़, Karnataka महिला सुरक्षा समिति के नाम से हम लोगों ने जो ये मूवमेंट शुरू किया था, अल्हम्दुलिल्लाह कल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की हैसियत से डीसी मैडम ने एक मीटिंग तलब की। उस मीटिंग में जो ख़वातीन, मज़लूम ख़वातीन हैं, उनके जानिब से, क्योंकि हम लोगों ने उस protest को लीड किया था, जिस protest के जानिब से पूरे Karnataka भर में आज चर्चा हो रहा है, वो protest जिसमें चार हज़ार से ज़्यादा ख़वातीन मौजूद थी, वो protest को मद्देनज़र रखते हुए तमाम तर एम एफ आईज़ को, यानी कि माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बैंक मैनेजर्स को बुलाया गया था और हम लोगों को तलब किया गया था वहाँ पर उन ख़वातीन की नुमाइंदगी करने के लिए। अब वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की हैसियत से बहुत अहम पहलुओं पर मोहतरमा फौजिया तरन्नुम साहिबा ने वहाँ पर बात रखी और सबसे पहले माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये ताकीद की कि एक महीने के अंदर अंदर वो गाइडलाइंस बनाएं कि किस तरीके से ये माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस अपना काम अंजाम दें, कहीं पर भी लूप होल ना हो जिसका इस्तेमाल करके लोगों को हरासा करने का काम किया जा सकता है। ई के वाई सी यानी कि नो your customer का जो प्रोसेस होता है उसको बाकायदगी के साथ पूरे मुनज़्ज़म पैमाने पर ज़रा बराबर भी कोई कोताही बरते बगैर उसको अमल में लाने की बात की गई है। यानी कि आपके जो आधार कार्ड हैं, आपके जो दूसरे डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस होता है जहां पर आपके हस्बैंड की सिग्नेचर लेने की ज़रूरत माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बताते हैं, वो कोई और ना हो बल्कि हस्बैंड एंड वाइफ है तो हस्बैंड एंड वाइफ ही रहें, कोई दूसरा धोखा देकर या रिकवरी एजेंट ही हस्बैंड की सिग्नेचर करके लोग और ख़वातीन को गुमराह करके उनकी साइन ना कर सके, इसकी हिदायत उन्होंने दी माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, उसका ख़ास करके ध्यान रखने के लिए। दूसरा एक अहम काम उन्होंने जो माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की जो कमेटी है उसको ये कहा है कि वो ट्वेंटी फोर बार सेवन, चौबीसों घंटों के लिए एक हेल्पलाइन का आगाज़ करें तीन दिन के अंदर।
अब इस हेल्पलाइन का काम ये होगा कि वो आपको अगर कोई भी एजेंट माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से के अंदर काम करने वाला कोई भी बंदा, वो मैनेजर से लेकर वो जो आपके पास कलेक्शन के लिए आने वाला बंदा है, वो लेवल तक भी अगर कोई परेशान कर रहा है, कोई हरासमेंट कर रहा है, चाहे वो सेक्सुअल हरासमेंट हो, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे वो मेंटल हरासमेंट हो, उसके ऊपर आप कंप्लेंट कर सकते हैं। अगर वहाँ पर कंप्लेंट आपकी नहीं सुनी जा रही है, उसके बाद में अगला कदम उठाया जा सकता है। अब लोग इसको गलत तरीके से पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोगों के पास कई सा, कई सारी शिकायतें यहाँ ये आ रही हैं कि बताया ये जा रहा है रिकवरी एजेंट की तरफ से कि ये मीटिंग हो गई है, अब तमाम तर जितने ख़वातीन हैं जो लोन ले चुके हैं उनको लाजमी तौर पर लोन भरना है, चाहे वो किसी भी तरीके से भरें, चाहे वो कहीं से भी लाकर पैसा दें, लेकिन उनको पैसा देना है। लेकिन कल ऐसी कोई भी बातचीत ऐसी नहीं हुई है कि उनको हरासमेंट करके पैसा लिया जा सकता है। अगर किसी के पास पैसा नहीं है तो मैडम ने खास करके अपनी मिसाल लेते हुए कहा कि अगर मैं किसी से किसी बैंक से लोन ले रही हूं तो कोई बैंक का ऑफिसर मेरे घर पर नहीं आ सकता है। इसी तरीके से वो जो गरीब ख़वातीन हैं उनके घरों तक भी किसी भी माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के एजेंट को जाना उन्होंने गलत करार दिया है। तो आप ये समझ जाइए, जो भी मीटिंग पॉइंट्स बनाए गए हैं वो भी गलत हैं। वो जो तरीक़ेकार अपनाया गया है कि कोई ग्रुप लीडर के पास में जाकर बैठना, बैठकर तमाम औरतों को बुलाकर उनको जो है ग्रुप लीडर भी हरासा करती है और रिकवरी एजेंट भी हरासा करता है, वो सब चीज़ें करना भी गलत है। वो हम लोगों ने उसके बारे में सख्त ताकीद की है कि वो चीज़ें ना हो, ताकि आप लोगों को परेशानी ना हो। इसके लिए हम लोगों ने वहाँ पर तमाम तर माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो gulbarga में काम करती हैं, सत्रह माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं, उन सभी को ताकीद की है हम लोगों ने मैडम साहिबा की मौजूदगी में। अब जो ग्रुप एजेंट्स, ग्रुप लीडर्स हैं और रिकवरी एजेंट्स हैं जो गलत इकदाम उठाते हैं, हरासा करते हैं, आपको परेशान करते हैं, आपको तकलीफ़ें पहुंचा रहे हैं, उनको ब्लैकलिस्ट करने की तक बात वहां पर की गई है। अगर हम लोग उनके नामों को आइडेंटिफाई करके माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और लीड बैंक मैनेजर को बता देते हैं तो वो उन पर कार्रवाई होगी और उनको ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। और ये प्रोसेस शुरू हो चुका है, ये उन्होंने कहा है। तो आप लोग बिल्कुल ना घबराएं, आप लोग परेशान ना हो। और उसके साथ साथ एक और ताकीद की गई है माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर ख़वातीन के लिए दो लोन से ज़्यादा ना दिए जाएं, ये बात भी ताकीद की है। अब हो क्या रहा है कि कई सारे औरतों को एक लोन लेने पर दूसरा उसको फेरने के लिए दूसरा लोन के लोन देने के लेने के लिए मजबूर किया जा रहा है। ये मजबूर ना किया जाए, इसलिए दो पर ही लिमिट करने के लिए उनको हिदायत दी गई है। ये चंद बातें हैं जो वहाँ पर की गई हैं। हम आप लोगों को ये बोलना चाह रहे हैं कि आप लोग कतई परेशान ना हो, ऐसी कोई गलतफहमी में ना आए कि रिकवरी एजेंट्स आपके सामने आकर बोलें कि अब हम लोगों के हम लोगों को ये इख्तियार वापस मिल गया है, अब आपको वापस लोन कंपलसरीली हर सूरत में फेरना ही फेरना है। बात ये हुई है कि टाइम देना पड़ेगा। अगर किसी से लोन कलेक्शन करना भी है तो उसको टाइम देना पड़ेगा, और अगर कोई नहीं भर सकता है तो उसको उस पर जबर नहीं किया जा सकता है। उसको आप उस उसके लिए लीगल कार्रवाई करेंगे। उसको आप चाहे तो बैंक लीगल नोटिस भेज सकते हैं, अगर वो नहीं पे कर पा रहा है तो जो है आप उसको कोर्ट के लिए भी कोर्ट की नोटिस भी भेज सकते हैं। लेकिन physical torture, physical harassment, mental harassment उन खवातीन को नहीं किया जा सकता है। ये बात वहां पर हुई है, ये डिस्कशन में आया है।